हमने एक ऐसे अनोखे क्रह की खूच की है जहां कठोर मौसम है जहां जान नजारे हैं और जहां हमेशा कुछ न कुछ अजीब खटता रहता है ये ब्रमांड का सबसे अधुत क्रह है और ये क्रह है हमारी धर्दी हमने इसके रहस्यों को समझना बस शुरू ही किया है जब धर्ती बनी यहां पर हालात नरक जैसे थे अगर बीते समय में जाना मुम्किन होता तो साड़े चार अरब पुरानी धर्ती पर हम बिना स्पेस सूट पहने नहीं जा सकते वो कौन सी भागे शाली खटनाए थी जिन्होंने धर्ती को उसका मौजूदा स्वरूप दिया अगर दाइनसार्स का खात्मा नहीं हुआ होता तो आज हम यहां नहीं होते आखिर मानवचाती का भविष्य क्या है ये तो निश्यत है कि भविष्य में बड़े पैमाने पर लुप्थ होने की घटना होगी जैसा कि अतीत में भी हो चुका है तो आखिर में धर्ती का क्या होगा कुछ वग्यानिकों के अनुसार आखिर में धर्ती घूमते घूमते खौलते हुए सूरच से जाटक राएगी और उसमें समा जाएगी आज देखेंगे पृत्वी की रचना और उसकी तबाही सीक्रिट्स अव दी अर्थ में रथ्वी को अंतरिक्ष से देखने पर यह मानना मुश्किल हो जाता है कि कभी ये ग्रह अस्तित्व में नहीं था और भाविश्य में किसी दिन ये अस्तित्व में नहीं रहेगा ग्रह भी चन्म और मृत्यू से परें नहीं है तो धर्थी कैसे खत्म होगी और कैसे उसके असाधारण जन्म के कारण उसने इतने अनोखे ग्रह की शक्ल ली जहांपर जीवन के पनपने के सही हालात बन पाए कुछ वाइग्यानिक मानते हैं कि ऐसे हालात का बनना सरूरी नहीं था खुश किसमती से ऐसी कमस कम छे जबरदस्त घटनाएं घट चुकी हैं जिन्होंने धर्थी को एक फलते फूलते ग्रह में बदल दिया धर्थी के वर्तमान रूप के पीछे कुछ खास खुदरती तंथ हैं और कुछ जबरदस्त घटनाएं हैं अगर वो सब उस सिलसले में नहीं होता जैसा हुआ तो धर्थी का रूप बहुत अलग होता आज जैसा बिलकुल नहीं होता एक खास बात है जो सिर्फ प्रित्वी में है ये सौर मंडल का वो इकलो तक रह है जहां जटल जीवन के पनपने के लिए सही तापमान है पर ये कैसे मुम्किन हुआ और हम इस सही स्थान पर कैसे पहुँचे ये सिलसला गरीब पांच अरब साल पहले शुरू हुआ जब गैस और धूल को ग्रैविटी ने एक चुट किया ये इंटरस्टलर गैस और धूल बादल की शकल में थी इस बादल का स्यादत रंच बीच में जाकर जमा हो गया जिससे तारे की बनावट हुई जिसने बाद में सूरज की शकल ली इस नवजाच सूरज ने बादल में मौजूद 99 में दशालो नौ प्रतिशत गैस और धूल को अपने भीतर समेट लिया और जो गैस और धूल बची उसने सबाट होकर एक डिस्क का रूप ले लिया धूल और चट्टानों की घूमने वाली इस बनावट को फ्रोटो प्लानेटरी डिस्क कहते हैं हो सकता है शुरुवात में घूमने की प्रक्रिया धीमी रही हो पर जैसे जैसे इस डिस्क का घनापन बढ़ता गया तो conservation of angular momentum की वज़े से इसकी रफ्तार भी बढ़ती गई लगातार चक्कर लगाने की वज़े से ये डिस्क समतल होने लगी और फिर आखिर में सभी ग्रह लगवक एकी सता पर चक्कर लगाने लगे इसे पीज़ा बेस की तरह समसकते हैं जिसे बनाते वक्त घूमाया जा रहा हो जिस आक्सेस पर वो घूमता है वहां वो दबने लगता है और डिस्क का रूप ले लेता है हमारे सौर मंडल में सूरज के चक्कर लगाने वाले सबी ग्रह इस सार्फजनिक डिस्क में रहकर टौप करते हैं और ये हमारे सौर मंडल का प्लीन है उन में से ग्रह एक बहुत ही विशेश क्षेत्र में जन्म लेता है और वो ग्रह है हमारी धरती और उसके इस क्षेत्र में जन लेने की खटना उन शे भागिशाली खटनाओं में से पहली वाली है जिनसे भविश्य में ये बेहदनों खक रह बनेगा धर्ती सुरत से बिल्कुल सही फासले पर थी जिससे पानी अपने तरल रूप में रह सका ये बहुत ही एहम बात है धर्ती समंदर से धकी हुई है इस तरल पानी की वज़े से ही यहां जीवन संभव हो पाया जिस क्षेत्र में धर्ती का जन्ब हुआ उसे अकसर गोल्डी लॉक्स जोन कहा जाता है इस शेत्र में होने के कारण धर्ती ना ज्यादा गर्म है और ना ज्यादा ठंडी जैसा की गोल्डी लॉक्स और तीन भालो वाली कहानी में है धर्ती पर सही ताफमान होने की वज़े से ही पानी तरल रूप में रह पाता है जिससे मेटबॉलिजम संभव हो पाता है वीनस रहने लाइक शेतर के भीतरी किनारे पर है पर वहाँ सूरज का प्रकाश इतना तेज है कि और इस वज़े से मार्स जम गया जबके वीनस के साथ उलट हुआ वो गर्म हो गया पर धर्ती का तापमान सही रहा ये वो जगे बनगे जहां जीवन का पनपना संभव बन सका ये हमारी खुशकिस्मती है कि हमारी धर्ती गोल्डी लॉक्स जोन में है सौर मंडल को स्केल करते हैं चलिए ये मानते हैं कि सूरज यहां इस गोल लाइन पर है और मेरा ये एक कदम अंतरिक्ष में करीब 16 लाग किलो मीटर के बराबर है तो इस तरह मरक्यूरी सूरज से 11 मीटर दूर है वीनस करीब 20 मीटर दूर फृत्वी 28 मीटर और मास करीब 43 मीटर दूर है और जूपिटर करीब 146 मीटर की दूरी पर परिक्रमा कर रहा है ये फासला करीब डेड़ फुटबॉल के मैदान जितना हुआ सैटन करीब 275 मीटर दूर है करीब 3 फुटबॉल के मैदान जितना और यूरैनस करीब 550 मीटर दूर है करीब 6 फुटबॉल मैदान जितना अगला ग्रह है नेट्चूर वो करीब 800 मीटर दूर है गोल्डी लॉक जोन करीब 23 मीटर का वो शेत्र है जो बीनस और मास के बीच है वो हमारे सौर मंडल का एक बहुत छोटा सा भाग है प्रित्वी इस भाग के एक तिहाई हिस्से में मौजूद है इस खाश शेत्र में होना हमारा सौभाग्य है पर जीवन को संभव बनाने के लिए किसी ग्रह में एक और चीज बेहत जरूरी है एक स्थिर भरोसे मंदवाता वलन पर किसी ग्रह में स्थिरता कैसे आती है ये जानने के लिए हमें करीब चार अरब साल पहले धर्ती की अतीत में जाना होगा तब अंतरिक्ष का एक हमलावर धर्ती को तबाह करने की फिराख में था प्रित्वी को बने ज्यादा वक्त नहीं हुआ था तब एक बेहद विशाल का एक गोला कार चीज प्रित्वी से तकराई थी वैज्यानिक मानते हैं वो मार्स जितनी बड़ी थी पर वास्तव में ये तबाही ना होकर प्रित्वी पर होने वाली दूसरी भागेशाली घटना थी मार्स के आकार वाली इस गोला कार चीज के टकराव ने हलके पदार्थों के बने सतह के टुकडों को अंतरिक्ष में बिखेर दिया इन टुकडों ने धर्ती के चारोर फैल कर एक विशाल चल्ले का रूप ले लिया हलके पदार्थों के बने इस छल्ली से आखिरकार चंद्रमा की बनावट हुई अगर वो टक्राव ना हुआ होता तो आज हम भी न होता इस अनोखे ढंग से जन्ग लेने के कारण पृत्वी का चंद्रमा ग्रह के आकार की तुलना में बहुत बड़ा है फल स्वारूप चंद्रमा की क्राविटी इतनी तेज है कि वो धर्थी को उसकी ओर्बिट से डगमगाने नहीं देगी गूमते वक धर्थी का अपनी एक्सेस यानि धूरी पर जुका होता है और गूमते वक धर्थी काफी डगमगा सकती थी पर चंद्रमा की वज़े से ऐसा नहीं होता क्योंकि वो इस्थिरता प्रदान करता है यह हमारी मौसम प्रणाली, जलवायू और वातावरण से जुड़े अन पहलूँ के लिए बहुत एहम है क्योंकि इनी की वज़े से धर्थी पर जीवन संभा हो पाया प्रिथ्वी के जुकाओ के कारण ही धर्थी पर अलग-लग मौसम है नौध पोल की दिशा हमेशा पोलारिस की ओर रहती है गर्मियों में नौधन हेमिस्फिर का जुकाओ सूरज की ओर होता है और इसी बज़े से गर्मियों का मौसम होता है पर 6 महीने बाद धर्ती गुमते गुमते सूरज की दूसरी और पहुँच जाती है पर Northern Hemisphere की दिशा Polaris की तरफी रहती है जब कि इस दौरान उसका जुकाव सूरज से उलट दिशा में होता है और इसी बज़े से सर्दिया आ जाती है प्रित्वी की परिक्रमा करने वाला चंद्रमा बड़े आकार का है इससे उसके जुकाव में स्थिर्ता बनी रहती है देखा जाये तो फिलहाल मार्स का जुकाव भी करीब करीब प्रित्वी के समान ही है पर बड़े आकार का चंद्रमा नहोने की बज़े से उसका जुकाव डगमगाता है और पिछले कई सालों से बदलता रहा है अगर हमारे पास ऐसा चंद्रमा नहीं होता, तो मौसमों में ना नियमित्ता होती और ना ही स्थिरता, ना ही क्रम से चलने वाले वो सिलसिले बन पाते, जिनमें जीवन ने खुद को ढाला है, क्योंकि जीवन को स्थिरता पसंद है पर करीब चार अरब साल पहले जब चंद्रमा की बनावट हुए कुछ ही समय हुआ था तब प्रिथवी बेजान थी और चारों तरफ सिर्फ खौलती बिगलती चट्टाने थी पर समय के साथ प्रिथवी ठंडी हुई और उसकी सतह ठोस बन गई पर नाइट्रिजन और काबन डायॉकसाइड के मिश्रन से वातवरन सहरीला था और जीवन को संभव बनाने वाला एक बुन्यादी तत्व अभी भी मौजूद नहीं था पानी और अब एक और महाप्रल है धर्ती को एक बार फैस से तबाह करने वाला था ग्रहों को देखकर लगता है कि वो जीवन और ब्रित्यू से परे हैं पर वो भी हमारी तरह जन्म लेते हैं और खत्म होते हैं लगभग चार अरफ साल पहले एक विनाशकारी टक्राओं से प्रित्वी को एक न्या जन्म मिला इस टक्राओं ने प्रित्वी को तबाह करने की बजाए चंद्रमा की बनावट की ये बनावट आगे चलकर मौसमों में स्थिर्था पैदा करने वाली थी पानी के बिना जीवन संभव नहीं है पर आखिर धर्थी को पानी कहां से मिलेगा धर्थी की बनावट के करीब पचास करोन साल बाद हमारे गर मीटियॉर की बोचहार सी हो गई ये मीटियॉर सोलर सिस्टम के बहार से आएं थे इस पीरियट को लेट हैवी बंबाडमिन कहते हैं करोनों साल तक धर्थी पर कहर लगातार चारी रहा एस्टरोइड और कॉमिट की जबर्दस्ट बंबारी चलती रही पर इस जबर्दस्ट बंबारी के आखरी दोर ने पृत्वी पर होने वाली तीस स्वी भागेशाली घटना को मुम्किन बनाया क्यूंकि कॉमिट और एस्टरोइड अपने साथ पांग भी लाते हैं लेट हैवी बंबाडमेंट पीरेड की खासियत ये थी कि उस दोरान धर्टी पर कुछ मात्रा में पानी पहुचा जिसके बिना धर्टी पर जीवन नहीं पनप सकता था करोनों सालों में युवा धर्टी पर काफी मात्रा में पानी जमा हो गया जिससे महसागरों और बादलों की बनावट हुई और इस तरह धर्थी पर मौसमों की शरवात हुई भाव, काबन डायॉकसाइड और नाइटरजन के मिश्रून ने धर्थी के वादवरण को रच दिया था बेशक ऐसा वादवरण मनुश्य और परशों के लिए सहरीला साबित हो सकता था पर अब धर्थी में वो सारे तत्वों मौझूद थे जो जीवन की शरुवात के लिए सरूरी थे जैसे कि एक सेल वाला जीव, बैक्टिरिया हमें ये नहीं पता कि जीवन की शुरुवात कहां, कब और कैसे हुई पर हमारा मानना है कि इसकी शुरुवात लगभग 370 से 350 करोड साल पहले हुई थी यानि लेट हैवी बंबार्डमिन की ठीक बाद उस वक धर्थी पर हालात नरक जैसे थे गर्मी बहुत स्याता थी, भुकम और च्वाला मुकी अपना कहर परसाते थे इतने मुश्किल हालात में किसी भी जीव का विकसित होना उसका पनपना कल्पना से परे की बात थी और 1990 में वैग्यानिकों ने चर्नोबिल न्यूक्लियर रियाक्टर के बीचों बीच एक खास तरह के फंगस की खोच की जो वहाँ फल फूल रहा था और साथ-साथ वो रेडियाक्टिव वेस्ट को बतौर खाने के रूप में इस्तमाल कर रहा था यह उस खास तरह के फंगस की जीती जागते मिसाल थी जिसे एक्स्ट्रीमोफाइल कहते हैं यह जीव ऐसी जखा पर बनपता है जहां ज्यादा तर प्राणियों के लिए रहना घातक होता है असी के दशक से वैग्यानिक ऐसे जीवों की निरन तर खोच कर रहे हैं जो यलो स्टोन नैशनल पार्क के गीजस में पनप रहे थे और गहरे समंदर के हाइजो थर्मल वेंट में विकसित हो रहे थे कुछ वैग्यानिकों का मानना है कि इन जीवों के माध्यम से हम समझ सकते हैं कि अरबों साल पहले की कठोर परिस्थितियों में धर्ती पर जीवन कैसे विकसित हुआ ये जीवन का सलसला शायद जौालमुकी की सुराखों में शुरू हुआ हम सभी जीवों के जनेटिक इतिहास से प्रिथवी के उस दौर को समझ सकते हैं सभी सुराग इशारा करते हैं ऐसे कई जीव की और जिसे हम कहते हैं लास्ट यूनिवर्सल कॉमन आंसिस्टर हमारा वो पूरवच जीवन का वो रूप है जिसमें से धर्ती पर रहने वाले अलग-अलग जीव विक्सित हुए हैं हमारे उस पूरवच को गर्मी बहुत पसंदी इसलिए वैग्यानिक मानते हैं कि शायद जीवन का विकास बेहत गर्म वातावरन में हुआ जैसे कि किसी ज्वाला मुखी के मूँ के पास ऐसा किसी गहराई वाले तालाब में होना मुश्किल है क्योंकि वहाँ वातावरन इतना गर्म नहीं होता पर धर्ती को आज के शक्ल में आने के लिए ऐसे हालात चाहिए थे जहां जटल जीवन पन अप सके पर उसके लिए धर्ती के वातावरन में एक जबरतस्त बदलाव की सरूरत थी उसके लिए धर्ती को आकसिजन चाहिए थी पर वो आई की कहां से धर्ती के शुरुआती दोर का वातावरन आज के दोर से बिल्कुल अलग था अगर बीते समय में जाना मुम्किन होता तो साड़े चार अरब साल पुरानी धर्ती पर हम बिना स्पेस सूट पहने नहीं जा सकते थी उस समय धर्ती का वातावरण बहुत ही अलग था तब ऑक्सिजन नहीं थी, मुख्य रूप से काबिन डैयोक्साइड थी और जीवन ने उस वातावरण में खुद को ढाल लिया था पर फिर कुछ बहुत ही अध्भुद हुआ बैक्टिरिया का एक प्राचीन रूप विक्सित हो गया उसने सूरज के प्रकाश को उर्जा में बदलना सीख लिया इस अडाप्टिशन के कारण इस नई काबिलियत के वजह से ये बैक्टिरियम सूरज की रौश्णी को लेकर उसे डाइजिस्ट करके उर्जा में बदल सकता था इस नई प्रक्रिया से खजब का वेस्ट प्राटक्ट पैदा होने लगा ऑक्सिजन हाला कि बैक्टिरिया की उस खास प्रजाती का हर सदस्य ऑक्सिजन की बहुत ही कम मात्रा पैदा करता था पर लंबे आर्से के बाद अर्बों बैक्टीरिया ने पृत्वी के वातवरण को आक्सिजन से लबालब कर दिया आक्सिजन से भरपूर वातवरण की ये रचना पृत्वी को मौझूदा रूप देने वाली चौथी भागिशाली घटना थी इस खास लम्हे के निशान धर्टी पर चारों और दर्च है हमारे पास ये चटान का नमूना है जो लगभग धाई अरब साल पुराना है आप यहाँ नीचे की तरफ देखिए और यहाँ उपर की तरफ ये जो चमकदार लाल धारिया नजर आ रही हैं इन्हें हम बैंडिड आयन फॉर्मेशन कहते हैं और ये लाल वाला हिस्सा आयन उक्साइड है यानी जंग लगा लोहा और जंग ऐसे युग में लगा होगा जब वातावरण में बहुत सारी ऑक्सिजन होगी जो लोहे को जंग में बदल सकी बेशक वातावरण में ऑक्सिजन मौचूद थी पर अभी भी चीवन समंधर की कहरायों में छेपा हुआ था सूरज की घातक रेडियेशन उन जीवों के लिए जान लेवा हो सकती थी जो समंधर से बाहर आने की हिम्मत करते तब अल्टरा वाइलट रेडियेशन से प्रित्वी की सुरक्षन ना के बराबर थी अगर धर्ती का आकार इस सेव जितना है तो उस समय की सुरक्षात्मक परत इस सेव के छिलके से भी पतली थी खुश किस्मती से अब ओजोन लेयर है जो कवच की तरह धर्ती को सूरज की घातक रेडियेशन से बचा रही है जब तक वायू मंदल में ओजोन लेयर की बनावट नहीं हुई थी तब तक धर्ती की सतय पर जीवन की पनपनी की संभावना नहीं थी क्योंकि रेडियेशन की वज़े से वातावरन बेहत घातक था पर जब कवच के रूप में ओजोन लेयर उभरी तो जीवन ने समंदर से जमीन की और रुप करना शुरू कर दिया अउजोन लेयर धर्ती को अल्ट्रा वाइलेट रेडियेशन से बचाती है पर इसके अलावा धर्ती के पास एक अद्रश धाल भी है जो उसे आस्मान में छिपे हुए कुछ और खत्रों से बचाती है सौर तूफान और हवाओं की सबर्दस्त वेव्स धर्ती से टकरा कर चार्च्ट बार्टिकल्स की बचार करती है ये बचार जिवों में कैंसर जैसे रूप पैदा कर सकती है किसी विशाल बार मैकनेट की तरहा धर्ती का अपना चुमब की एक शेतर है जो उसके द्रूवों से फैल कर चतरी जैसा काम करता है वो धर्ती पर आने वाली घातक बोचारों को वापस लोटा देता है सौर हवाएं हर वक्ट चलती रहती है पर धर्ती का सुरक्षा कवच हमें उसके असर से बचाता है अगर ये कवच ना होता तो सौर हवाएं धर्ती के वातावरन को चलनी कर देती वो उसे बेहत हलका करके उसका वजूद मिटा देती इसका असर धर्ती के सभी जीवों पर पड़ता अगर धर्ती की मेगनेटिक फील नहीं होती तो सौर तूफान और सौर हवाओं के पार्टिकल्स धर्ती के सतय पर आसानी से पहुच जाते और हम घातक वेडियेशन के शिकार हो जाते धर्ती के एक चुम्ब की एक शेत्र और उसान लेयर प्रित्वी पर होने वाली पांचवी भागिशाली खटना थी पर विकास का सफर हमेशा असान नहीं होता देखा जाये तो जीवन की कहानी मृत्यू की कहानी भी है पंद्रा करोर साल तक धर्ती पर दैनोसौस का राज था फिर अचानक उनकी हकूमत खत्म हो गई एक बड़ा एस्टरॉइड या कॉमेट धर्ती से आटक राया पर इस घटना से पूरी दुनिया में तबाही मच गए इस तकराव की वजह से चारों और धूल छागे जिसने सूरज को छिपा दिया और दुनिया भर में सरदिया छागे इसके अलावा पूरी दुनिया में जगे जगे आग लगए और टाइडल बेव जुपे और एसिड रेन यानि अमलिय वर्षा शुरू हो गई ऐसा इसलिए हुआ होगा क्योंकि चटानों में छिपी काबन डाय ओक्साइड वेपर आइस हो गई होगी और बाद में पानी के साथ मिलकर उसने असिड रेन का रूप ले लिया होगा महा प्रलय मचाने वाले इस तक्राव के बाद पृत्वी पर नर्ग जैसे हाला थे तो साड़े छे करोड साल पहले धरती बहुत बुरे हाल में थी पर ये महा प्रलय वो जटी भागिशाली घटना थी जिससे उस धरती की रचना होगी जिस पर मानुवजादी का राज होगा डाइनसार्स का राज खत्म होते ही प्राणियों के एक नए समू को अपना जोर दिखाने का मौका मिला ये थे मैंबल्स याने स्थनधारी जीव अगर डाइनसार्स का खत्मा नहीं होता तो आज हम यहां नहीं होते ये जीव चुचंदर से भी छोटे थे आगे चलकर इन जीवों की प्रजाती विकसित हुई और इसने हजारों तरह किस तंधारियों का रूप ले लिया जिसमें इनसां भी शामिल थे जो एक तने स्क्रह पर राच करेंगे इनसान को धर्ती पर बसे करीब दो लाख साल हो चुके हैं जिन भागिशारी घटनाओं का सिल्सिला हमें यहां Тक ले आया जरूरी नहीं कि आगे भी वैसा ही कुछ हो आकिर मानवचाती की हकूमत कब तक चलेगी क्या मानवचाती के साथ भी वैसा ही कुछ हो सकता है जेसा डाइनसारस के साथ हुआ इनसान बागी प्रजातियों से अलग है वो सिर्फ ऐसे ग्रह पर विकसित हो सकता है जहां पर हालाते एक तम सही हों जहां का तापमान पानी को दरल बनाये रखे जहां एक बड़ा चंद्रमा ग्रह की और्बिट को स्थिर रखे और जहां का सुरक्षा कवच उसे घातक रेलियेशन से बचाय रखे पर जिन हालात की वज़े से मानव जाती पनब सकी क्या वो हमेशा ऐसे ही बने रहेंगे ऐसे बहुत सारे तारीके हैं जिससे हम खुद को दबाह कर सकते हैं ये परमानू संबंदी तबाही हो सकती है या फिर ये कोई जैविक या रासायनिक युद हो सकता है या फिर कोई ऐसा फ्लू या प्लेग हो सकता है जिससे धरती पर फैलने से रोकना शायद इतना आसान ना हो जिसके खिलाफ मानव जाती कोई ठोस कदम नहीं उठा सकती अगर मानव जाती ने अपने अस्तित्वा के लिए कोई बड़ा खत्रा पैदा किया है तो वो है जरुद से ज्यादा आबादी ऐसा ही चलता रहा तो वो दिन दूर नहीं जब धर्ती पर मानव जाती जिन्दा ही नहीं रिपाएगी अगर इंसान खुद अपने पैरों पर कुलहारी ना भी मारे तब भी उसका विनाश दिश्चित है ऐसी कई कुदरती घटनाएं मुम्किन हैं जिनके कारण ज्यादा तर प्रजातियां लुप्त हो सकती है मिसाल के तौर पर जबरदस्त ज्वालामों की फूपने से ऐसा संभव है कि सूरज की रोश्णी धर्ती के वातवरण में घुसी ना पाए जिससे पूरी धर्ती का तापमान बेहत गम हो जाए और हम आई सीज में पहुँँच जाएं हमारी धर्ती पर एस्टरॉइड या कॉमेट से टकराव होने का खत्रा हमेशा बना रहता है अगर ऐसा हुआ तो जीवों की ज्यादा तर प्रजातियां मिट जाएंगे और अगर इस एस्टरॉइड या कॉमेट की चौड़ाई 16 किलोमेटर या उससे ज़दा हुई तो धर्ती पर तबाही का बहुत जबरस सिलसला शुरू होगा बहुत सारी धूल हमारे वायू मंडल में चारों और फैल जाएंगे और सूरज की रोश्टी धर्ती तक नहीं पहुँचेंगे जिससे पेड़ पौदी खत्म हो जाएंगे पहले शाकाहरी जीव दम तोड़ देंगे फिर मासाहरी जीव खत्म होंगे और बाद में जदातर जीवन भी इसके अलावा इस टकराहों से पैदा होने वाली काबन डियॉकसाइड पानी में खुलकर वापस धर्ती पर ऐसे ड्रेंग के रूप में बरसेगी इस ऐसे ड्रेंग से खाद शिंकला या फूट चेन के सबसे निचले स्थर पर रहने वाली सामकरी जैसे फसल और कुछ समुद्री जीव खत्म हो जाएंगे और आखिन में धर्ती से लगभग 75 प्रतिशत जीवों की आबादी खत्म हो जाएगी दूल और राख के बादल बनेंगे और कुछ समय बाद खत्म हो जाएंगे पर उनके असर से मौसम के बैटर्न कई दश्रकों के लिए बिगड़ जाएंगे जुलाई 1994 में एक विशाल कॉमेट का टकराव जियोपिटर से हुआ पिरसे टकराने वाला ये कॉमेट करीब पांच किलोमेटर लंबा था इसे नाम दिया गया शूमेकर लिवी नाइन इस जबरदस टकराव के असर को 21 अलग अलग जगों पर दर्ज किया गया और इन में सबसे बड़ा जूबा था एक डार्क होल जो करीब 12,000 किलोमेटर गहरा था लगभग धर्ती की चौणाई चितना इस टकराव से करीब 60,000,000 मेगटन टी एंटी के बराबर उर्चा पैदा हुई जो कि धर्ती के तमाम परमाणू बमों से पैदा होने वाली उर्चा से 600 गोना स्यादा है शू में का लिवी 9 के असर को जूपीटर जैसा विशाल ग्रह बरताश्ट कर सकता था पर अगर इतना बड़ा कॉमेट हमारे ग्रह से टकराता तो धर्ती पर अधिकतर जीवन तबाह हो जाता किसी बड़े अस्टरॉइड या कॉमेट के धर्ती से फिर से टकरानी की पूरी-पूरी संभावना है ऐसा तकराफ फिर जरूर होगा सवाल तो ये है कि ये कब होगा और हम इसे रोकने के लिए कुछ कर सकते हैं या नहीं खुश किस्मती से अगर एस्टरॉणमर आस्मान की जाच का है तो धर्ती से टकराने वाले इन ज्यादा तर एस्टरॉइड या कॉमेट का पता लगाया जा सकता और फिर इसके बाद अपलाइड फिजिसिस्स और एंजिनियर इन घातक चटानों को उनके रास्ते से समय रहते हटा सकते हैं और मानव जाती को बचा सकते हैं इस तबाही से बचने का रास्ता है वक्त से पहले उनका पता लगाना अगर हमें दशकों पहले इस खत्री की चेतावनी मिल जाएं तो हम उसके खिलाफ एक ठोस हुज़ा सकते हैं ताकि हम उस घातक चटान के रास्ते को हलका सा बदल सकें जिससे वो हम तक पहुँचने में कामियाब ना हो पाए अगर सिर्फ कुछ हफतों या महिनों या सिर्फ साल वर पहले चेतावनी मिले तो हम कुछ नहीं कर पाएं ये चेतावनी हमें जिसकों पहले मिलनी चाएं लेकिन धरती पर सिर्फ एस्टरोइट का खत्रा नहीं मंटरा रहा कुछ और भी खत्रे हैं जो धरती से जीवन का न ना वो निशान मिटा सकते हैं उन में से खत्रा सुरक्ष से हो सकता है ये मानना मुश्किल है पर असल में अंतरिक्ष में भी मौसम होते हैं इसे हम स्पेस वेदर कहते हैं ये वहां से शुरू होता है जहां धर्ती के मौसम के हदे खत्म होती है ज्यादा तर जिस स्पेस वेदर की हम चिंता करते हैं वो सूरच से आने वाले सौर तूफान और सोलार प्लेर्स है हालां कि पृत्वी का चुम्ब की एक शेत्र एक सुरक्षा कवच की तरह काम करता है पर बड़ा सौर तूफान इस कवच को भेदने की ताकत रखता है अगर ऐसा कोई तूफान धर्ती की और रुख करता है तो उससे धर्ती पर बड़े बेमाने पर बरबादी होगी यानि कि उसके आने से चारों तरफ बिजली का प्रवाह होगा जिससे हमारे ट्रांसफॉर्मर्ज शॉर्ट सरकिट हो जाएंगी और हमारे पावर गिड़ खाफ हो जाएंगी बिना बिजली के मानव से बड़ा का बुनियादी धाचा चरमर आ जाएगा और चारों और महमारी अकाल और सामाजिक अराज़कता पहल जाएगी इससे मानव जाती का सफाया तो नहीं होगा पर इससे दुनिया में भारी तबाही जरूर मचे पर खत्रे सूरज तक सीमित नहीं है उसके परे भी है खुद्रत के कहर का एक ऐसा रूप है सूपनोवा ये किसी तारे के बायंकर विस्फोर्ट से निकलने वाली जबरतर्त उर्चा है प्रिट्वी पर जीवन के इतिहास में बड़े पैमाने पर लुप्त होने की घटना के पीछे क्या कोई सूपन हुआ था और जवाब ये है कि ऐसा होने के 50-50 चांसिस है अगर 10 से 20 लाइट येर के फासले पर कोई तारा फटता है तो उसकी वजह से धर्टी पर बड़े पैमाने पर जीवन तबाह हो जाएगा क्योंकि ऐसे विस्फोर्ट से ओजोन लेयर बाद हो जाएगी और सूरच से निकलने वाली अल्ट्रा वाइलेट रिडिशन से धर्टी पर मौत का तांडव मज जाएगा तो 10 लाइट येर के फासले पर तारे का फटना यानि बुरी खबर पिछले कुछ सालों में कुछ वाग्यानिकों ने अनुमान लगाया है कि धर्टी को इससे भी बड़ाए खत्रा है गैमा रेबर्स्ट से गैमा रेबर्स्ट यानि तेज उचा वाले पार्टिकल्स के बेहद सबरदस्ट एमिशन जो तब होते हैं जब कोई विशाल तारा भट कर ब्लाक होल का रूप ले लेता है गैमा रेबर्स्ट किसी भी तारे का बहुती जबरदस्ट विस्फोट है इससे पैदा होने वाली उर्जा विपरीत दिशा में जाने वाले दो तंग बीमों के ब्रमान में प्रसारित हो जाती है तो अगर धर्टी इन में से किसी भी बीम के रास्ते में आजाती है तो बड़े पैमाने पर जीवन तबाह हो सकता है चाहिए गामा रे बर्स्ट हजारों लाइट एर दूर ही क्यों न हो इस तैसे गामा रे बर्स्ट किसी आम तारे के फटने से बहुत ज्यादा खतरनाक है क्योंकि इस तारे को नुकसान पहुँचाने के लिए 10 से 20 लाइट एर के फासले पर होना चाहिए जबकि गामा रे बर्स्ट हजारों लाइट एर दूर होने के बावजूद कहरड़ा सकता है अगर धर्ती गामा रे बर्स्ट के किसी बीम के रास्ते में आ जाती है तो उसमें मौजूद हाई एनरजी पार्टिकल्स यानि गामा रेज हमारे वायू मंडल के ओजोन लेयर को मिटा देंगे जिससे सूरज से आने वाला ट्रीडिशन हमारे वायू मंडल में दाखिल हो जाएगा और धर्ती पर जीवन तबाह कर देगा गामा रेबर्स्ट का धर्ती के जीवन पर आखिर क्या असर होगा इसके मिसाल हमें प्रत्वी के प्राची नितिहास में मिल सकती है कुछ वैग्यानिकों का मानना है कि धर्ती में विशाल पैमाने पर लुप्त होने की घटनाओं में सबसे बड़ी घटना के पीछे गैबा रेबर्स्ट थी इस घटना के वजए से वो गामा रेबर्स हो सकता है जो धर्ती से करीब 6000 लाइट एर के फासले पर हुआ था जब 40 करोड साल पहले होने वाली इस घटना को और विशन सिलूरियन एक्स्टिंशन कहते है उस समय धर्ती पर जीवन समुद्र और महसागरों तक सीमित था तब मॉलस्क, शेलफिश, गोरल और ट्रायलोबाइट जैसे जीवों का बोल बाला था सिर्फ 10 सेकेड तक चलने वाली गैमा रेबर्स्ट से धर्ती की पचासवी सदी ओसोन लेयर तबाह हो गई जिसके कारण सतह पर मौजूद सभी पेर पौधे और जीव जान लेवा अल्ट्रा वाइलेट रेडियेशन के शिकार हुए वैज्यानिकों का अनुमान है कि इस घटना की वज़े से जीवन की सभी प्रजातियों में से साथवी सदी से स्यादा का नाम निशान मिट क्या होगा अगर आज के दोर में ऐसी घटना होती है तो दुनिया भर में तबाही मत जाएगी जो भी ग्यामारेस के सीधे संपर्ग में आएगा उसे खतरनाक अल्ट्रा वायलिट रेडियेशन के दुश परिणाम भूदने पड़ेंगे धर्ती की उस ओन लेयर के तबाह होने से दुनिया की फूट चेंड उसकी कहाते श्रिंखला नश्ट हो जाएगी और आखिरकार ग्यामारेस के कारण वातावरान में ऐसे केमिकल रियाक्शन्स होंगे जिससे दुनिया भर में परमाणू सर्थी चा जाएगी फसलें बरबाद हो जाएगी और भूखमारी फैल जाएगी अच्छी बात यह कि इतने विशाल ब्रमाण में गामारेस सिर्फ उसको ही तबाह कर सकता है जो उसके तंग बीम्स के रास्ते में आता है और अगर धर्ती उस बीम की किसी भी दिशा में नहीं आती तो हमें कुछ नहीं होगा धर्ती का किसी ऐसी बीम की चपेट में आने का खतरा बहुत ज्यादा नहीं इसलिए लगता नहीं कि मानवजाती कामारी बर्स्ट के कारण धर्ती से लुपत होगी हमारे पास फिक्र करने के लिए उससे भी बड़े खतरे है अगर मानव जाती लुप्त भी हो जाती है तब भी धर्ती पर जीवन चलता रहेगा अगर बड़े पेमाने पर लुप्त होने की घटना होती भी है तो उसका ये मतलब नहीं है कि धर्ती भी हो जाएगी उस घटना से पहले जिस जीव का वर्चस्फ था सिर्फ वो बदल जाएगा पर धर्ती का जीवन चलता रहेगा धर्ती पर इंसान सिर्फ दो लाक साल से है जबकि धर्ती पर जीवन लगभग साड़ी तीन अरब साल से है बेशकाज धर्ती पर इंसान का ही राज है पर धर्ती के ज़्यादतर इतिहास में ऐसा नहीं था जीवन को धर्ती से पूरी तरह से मिटाना बेहद मुश्किल है जीवन बदलाव के अनुसार खुद को ढान लेता है इसलिए धर्ती पर जीवन चलता रहेगा इंसान और जानी पहचानी प्रजातियों के इतने के बाद भी जीवन चलता रहेगा पर क्या कुछ ऐसा होता है जो क्रहों को निकल जाता है अंधेरे में इंतजार में बैठा है क्या कुछ ऐसा जो धर्ती का नाम निशान मिटा सकता है हाला कि वो बहुत विचित्र है उनमें साइन्स फिक्शन फिल्म वाली कुछ बात है पर ब्लैक होल्स एक हकीकत है और कुछ वैग्यानिकों के अनुसार बड़े ब्लैक होल किसी ग्रह को भी निकल सकते है ब्लैक होल एक ऐसी बनावट है जिसका ग्रैविटेशनल पुल इतना जबरदस्त होता है कि प्रकाश भी उसके खिचांव से नहीं बच सकता ब्लैक होल का केंदर इतना छोटा और इतना घणा होता है कि हम कल्पना भी नहीं कर सकते कोई ग्रह हो या फिर कोई और चीज जो भी उसके पास जाता है ब्लैक होल उसे अपने अंदर खीच लेता है और वो उसमें खायब हो जाता है अगर कहीं से कोई ब्लैक होल हमारे सौर मंडल में प्रवेश कर जाए तो ग्रैविटी के उसके सबर्थी पर तबाही मच जाएगी मायानक भुकाम पाने लगेंगे और बड़े बड़े ज्वाला मुखी फूटने लगेंगे जब कोई ग्रह किसी ब्लैक होल में दाखिल होता है तो वो ग्रह नूडल्स की तरह लंबाई में खिचने लगता है फिर उसके बेहत लंबे और पतले रेशे बज़ जाते हैं जो अंत में बेहत छूटे पॉइंट में इससे कुड़ जाते हैं तो अगर हमारी धर्ती या सूरज को कोई ब्लैक होल निगल लेता है तो वो सच्पे बहुत बुरी खबर हो पर ब्लैक होल बहुत बहुत चोटे होते हैं तो इसलिए हमारे सूर मंडल में किसी ब्लैक होल के आने की संभावना बहुत कम है एक और खत्रा है जो धर्ती को तबाह कर सकता है वैग्यानिकों ने उसे अजीब नाम दिया है रोग प्लानेट अंतरिक्ष में भठकते इन ग्रहों की खोज नबे के दशक में हुई जब एस्ट्रानुमर्स को उनके होने के पुखता सुबूत मिलने शुरू हुए रोग प्लानेट वो खास तरह का ग्रह है जो किसी दूसरे प्लैनेटरी सिस्टम से इजेक्ट होकर आया है शायद ऐसे किसी प्लैनेटरी सिस्टम से जो अभी बन रहा है वहाँ के ग्रहों के ओबिट ठीक से तैवी नहीं हुए इस वज़ाई से ग्रह टकरा जाते हैं और ग्रेविटेशनल स्लिंक शॉट इफेक्ट की वज़ाई से वो बाहर धकेल दी जाते है रोग प्लानेट यतीमों की तरह अंतरिक्ष में अकेले भटकते रहते हैं वो किसी तारे से नहीं बंदे है ऐसा माना जाता है कि कुछ और तारे हैं जिनके इर्द-गिर्द ग्रह चकर काट रहे हैं और कुछ ऐसे भी ग्रह हैं जो किसी तारे से नहीं बंदे हैं शायद वो अपनी और्बिट से छूट निकले थे और अब वो बिना किसी रोग टोक के अंतरिक्ष में अकेली घूम रहे हैं हमें लगता है हमारी मिलकी वे गैलक्सी में चार और अर्बो रोग प्लैनेट्स घूम रहे हैं कुछ हुआ ग्यानिकों का अनुमान है कि इनमें से एक रोग प्लैनेट हमारे सौर मंडल में घूमता हुआ पहुँच सकता है और उसका प्रित्वी से टक्राव संभाव है और अगर ऐसा होता है तो उससे हमारी धर्ती पूरी तरह से खत्म हो जाएगी अगर कोई रोग प्लैनेट यहां आ जाए है तो वो ग्रहों को आविट से भटका सकता है वो प्रित्वी को सौरज में ढखेल सकता है या फिर वो उसे सौर मंडल से भी बाहर कर सकता है मिल्की उए गैलेक्सी में अंतरिक्ष लगभग खाली है सौरज जो धर्ती के आकार से सौव गुरा बढ़ा है अगर उसे इस फुल स्टॉप जितना छुटा समझा जाए तो फिर सबसे करीब का तारा लगभग 15 किलो मीटर दूर होगा और किसी रोग प्लैनेट की दूरी उससे भी कहीं ज्यादा होगी किसी रोग प्लैनेट का हमारे सौर मंडल में से गुजरना नामुम्किन नहीं पर ऐसा होना भावना बहुत कम है पिछले कुछ सालों में एस्ट्रॉनमस को रोग स्टार्स के होने के सुबूत मिले हैं ये तारे अंतरिक्ष में इतनी तेजी से आगे बढ़ रहे हैं अलेक्सी की क्राविटी का उन पर कोई असर नहीं होता अगर हमारा टकराव किसी रोग स्टार से होता है तो उससे हमारा पूरा सौर मंडल तबाह हो सकता है खुश किसमती स्टार जो तेज रफ़तार वाले रोग स्टार अब तक खोजे गए हैं उनमें से सबसे करीम धरती से 42,000 लाइट येज दूर है पर धरती का सामना एस्टरोइड, गामा रिबरस्ट, रोग प्लानेट या रोग स्टार से टल भी गया तब भी ये तो तैह है कि एक तिन ये धरती खत्म सरूर होगी मान लेते हैं कि हम एस्टरोइड के टकराव को रोक सकते हैं और प्राकरतिक आपदाव को टाल सकते हैं पर इतना जान लीजी कि एक बात है जिसके हमें फिक्र करनी पड़ेगी वो ये कि एक या दो अरब साल के अंदर धरती के महसागर इवैपरेट होकर सूख जाएगा क्योंकि सूरज धीरे धीरे तेज हो जाएगा, उसकी गरमी बढ़ जाएगी, इससे त्रत्वी भी घर्म ओ जाएगी और प्रत्वी की सते पर पानी नहीं रहेगा, तो हमारा जीवित रहना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा सुदूर भाविश में सूरज का भी अंत होगा हमारा सौर मंडल और धरती खत्म हो जाएंगे उना आखरे लम्हों का वो अद्बत नजारा कैसा होगा धरती मौत को गले कैसे लगाएगी धमाके के साथ या फिर खामोशी से प्रिथवी इसलिए इतनी अनोखी है क्योंकि इस क्रह में जीवन पनब सकता है कई मायनों में हमारा पूरा क्रह एक जीवत चीज की तरह है पर जिस चीज में जीवन है उसकी मृत्य तो निश्चित है प्रिथवी उन विनाशकारी घटनाओं से बच सकती है जो चारों और तबाही मचाने के ताकत रखती है परंथ में उसे सूरज और तमाम सौर मंडल के साथ साथ मिठ जाना होगा सूरज को अस्तित्व में आए करीब साड़े चार अरब साल हो चुके है वो अपने परमानू इंधन का लगभग आदा हिस्सा इस्तमाल कर चुका है ये कह सकते हैं कि सूरज एक अधेड उम्र वाला तारा है जो अपने सामानिस्थर जीवन की आधी उम्र जी चुका है लगभग पांच अरब साल के अंदर सूरज एक लाल रेड जाएंट का रूप ले लेगा उसका तेज बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा उसकी चमक बढ़ेगी आकार भी बढ़ेगा और ऐसा होने के बाद वो सबसे पहले को निकलेगा उसके बाद बीनस और शायद उसके बाद धर्ती कोगी कुछ बैग्यानिकों के अनुसार आखिर में धर्ती गूमते गूमते उबलते हुए सूरज से जा तकराएगी और उसमें समा कर खाक हो जाएगी अगर एक फूट 16 लाग किलोमेटर जितना हो तो पृत्वी इस बैरिंग बॉल जितनी होगी और सूरज इस फूट बॉल जितना और फिर सूरज धर्ती से 93 फूट दूर होगा जितना वो संदायल है जब सूरज का इंधन खत्म हो जाएगा तो वो एक रेड जायन का रूप लेकर फैलना शुरू कर देगा और धीरे धीरे उसकी सत्य धर्ती के ओबिट तक पहुँच जाएगी यानि की करीब 93 फूट दूर जब सूरज उस रेड जायन का रूप ले लेगा तब वो इतना ज्यादा बड़ा हो जाएगा कि हो सकता है कि वो धर्ती को ही निगल जाए और फिर धर्ती का वजूद हमेशा हमेशा के लिए मिट जाएगा आज से लगबग 5-7 अरब सालों में सूरज बहुत ज्यादा बदल जाएगा तब धर्ती के सतह पर जीवन होने की कोई संभावना नहीं बचे अगर हम मान भी लें कि सूरज धर्ती को नहीं निगलता तो ये तो निश्चित है कि धर्ती का तापमान परदाश्ट से बाहर होगा क्योंकि उस समय का सूरज आज की सूरज से लगबग 1000 गुना ज्यादा तेज होगा इससे पहले की सूरज एक रेड जायंट बने उमीद है कि मानव जाती किसी दूसरे प्लैनेटरी सिस्टम तक पहुचने की तयारी कर लेगी वो किसी रहने लायक ग्रह में जाकर बस जाएगी कोई ऐसी जगे जिसे नया घर कहा जासे इसका पूरवानुमान लगाना मुश्किल है कि धर्ती के मिटने का सिलसला कैसा होगा उस सूरज धर्ती को ना निकले शाय धर्ती ही उस विशाल रेड जायन से बहुत दूर चली जाए जब सूरज का आखरी समय आएगा तो वो रेड जायन बन जाएगा तब उसका मास लगातार घट रहा होगा वो अपने विशाल कायरूप को धीरे धीरे खो रहा होगा उस वज़ाए से धर्ती धीरे धीरे सूरज से दूर होना शुरू हो जाएगी क्योंकि उनके बीच का ग्रेविटेशनल फोर्स कमजोर हो जाएगा एक और संभावना है कि कुछ ऐसे असर पैदा हो जिनसे धर्ती सूरज की तरफ जाने लगे वो भी तेजी से घूमते हुए मिसाल के तौर पर अगर वो सूरज के वायू मंडल में दाखिल हो जाती है तो फ्रिक्शल ड्रैग की वज़ह से वो गोल गोल घूमती हुई उसमें समा जाएगी पर कौन सा असर हावी होगा ये कहना मुश्किल है शायद धर्ती सूरज से दूर चली जाए या ये हो सकता है कि सूरज धर्ती को निगल ले पर जो भी होगा ये निश्यत है कि धर्ती के साथ आखिर में कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं होगा जैसे जैसे सूरज का इंधन खत्म होने लगता है उसका कोर लगाता ठंडा होकर सिकोडने लगता है तब उसका डायमीटर कुछ हजार किलोमेटर का ही रह चाता है अब वो वाइट ड्वाफ बन गया है वाइट ड्वाफ बन जाने के बार सूरज का आकार बहुत ही छोटा होगा लगभग प्रित्वी जित्रा पर तुलना में उसका मास बहुत ही ज्यादा होगा धर्ती से लगभग दो लाख गुना ज्यादा मतलब वाइट ड्वाफ बहुत ज्यादा घना होगा उसके जरा से टुकडे का वजन कई टन होगा सिर्फ सूरज का गर्म कोर ही बाकी बचेगा और प्रित्वी का ज्यादा कुछ नहीं बचेगा बुरी तरह से जलने के बाद अब प्रित्वी बस पत्थर का एक टुकड़ा ही होगी और इस तरह आखिर में धर्ती उन सभी भागेशाली घटनाओं को इस्तमाल कर चुकी होगी हाला कि धर्ती का भविश्य अंधकार में लग रहा हो तर ऐसा होने में अभी बहुत बहुत देर है धर्ती का अस्तित्व अर्बों सालों से बना हुआ है और उसका भविश्य आने वाले अर्बों सालों तक बना रहेगा हमें ये धर्ती पर आये पांच लाग साल भी नहीं हुए इस ग्रह के लंबे इतिहास में हमारी मौजूदगी बस पलग जपक में जितनी देर की है तो ये ध्यान रखते हुए ही हमें सोचना चाहिए कि धर्ती के लिए हमारा फॉर्स क्या है हम इस से क्या सीख सकते हैं इसके लिए क्या कर सकते हैं